StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable.
Victor Hugo has said, nobody can stop an idea whose time has come. Victor Hugo ने कहा है उस विचार को कोई नहीं रोक सकता जिसका समय आ चुका है। और Nandan Nilekani के हिसाब से ONDC एक ऐसा विचार है, एक ऐसा आइडिया है जिसका समय आ गया है और इसको कोई नहीं रोक सकता। ONDC है open network for digital commerce. E commerce के लिए ये ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है जो सरकार डेवलप कर रही है। ONDC has been touted as the UPI for e commerce. Bharat सरकार ने डिजिटल पेमेंट्स को डेमोक्रेटाइज करने के लिए, इजी बनाने के लिए यूपीआई को डेवलप किया national payment corporation of India ने, और उसकी तर्ज पे ही ई कॉमर्स स्पेस को डेमोक्रेटाइज करने के लिए ONDC का निर्माण कर रही है भारत सरकार, और इसको बैक कर रहे हैं Nandan Nilekani, जिनका बहुत बड़ा योगदान रहा है आधार प्लेटफॉर्म को डेवलप करने में और यूपीआई प्लेटफॉर्म को भी डेवलप करने के। अब बात समझिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक एस्टिमेट कहता है कि 2021 में ई कॉमर्स स्पेस जो भारत का है वो 55 बिलियन डॉलर्स या उससे ज्यादा का है, और भारत सरकार का एस्टिमेट कहता है कि 2030 में ये ई कॉमर्स स्पेस 300 बिलियन डॉलर का हो जाएगा। तो ये नेसेसरी है कि हम ई कॉमर्स स्पेस को डेमोक्रेटाइज करें। क्यों? क्योंकि जो अमेजन है, जो Flipkart है, ये प्लेटफॉर्म ड्रिवन है। यहां एक रिस्ट्रिक्टिव मार्केट प्लेस क्रिएट हो रही है। जो भी लोग को रजिस्टर्ड हैं सिर्फ वही लोग अपना सामान बेच सकते हैं। जिसको अमेजन पे रजिस्टर बिना करे अगर ई कॉमर्स में सामान बेचना है वो बेच ही नहीं सकता। तो उनके लिए जो एमएसएमई है, जो आपके घर के बाजू के किराना स्टोर हैं, परचून की दुकान वाले हैं, भाई वो अमेजन पे कैसे सामान बेचेंगे? भाई उनके पास इतनी फाइनेंशियल कैपेसिटी है नहीं कि वो अमेजन को हर सेल पे कुछ पैसा दें। तो उनके लिए एक मार्केट प्लेस तैयार करना जो एक ओपन सोर्स मार्केट स्पेस हो कि अगर मैं एक सेलर हूं, मैं अमेजन पे जाकर सामान नहीं बेचना चाहता, मैं किसी और से सामान बेचना चाहता हूं, तो मेरे पास ये इंटरऑपरेटिबिलिटी का ऑप्शन होना चाहिए। तो open space e commerce, ONDC, open network of digital commerce, Bharat सरकार डेवलप कर रही है। अब Nandan Nilekani इसमें क्यों आते हैं? Nandan Nilekani इसलिए इसमें आते हैं क्योंकि भारत सरकार ने जो एक कमेटी बनाई है ONDC को डेवलप करने के लिए, सजेशन देने के लिए, उसके सदस्य हैं। और Nandan Nilekani ने हाल ही में 15 अगस्त को एक इंटरव्यू में बहुत सारी बातें कही हैं, उन, उनको भी हम देखेंगे। So nobody can stop an idea whose time has come. अब ONDC, how ONDC will kill Amazon and Flipkart, क्योंकि ये एक का मोनोपोली मार्केट बनाते हैं ई कॉमर्स में। एक डेटा पॉइंट आपको यहां समझने का है कि भारत का जो प्रेजेंट ई कॉमर्स का मार्केट प्लेस है उसके 60% market share Amazon, Flipkart, Walmart इनके पास है। So they have a monopolistic market share in e commerce, और जिसको भारत सरकार कम करना चाहती है, डेमोक्रेटाइज करना चाहती है ई कॉमर्स को, जिसमें सबको फायदा हो, ना कि किस कुछ चुनिंदा कंपनियों को। अब आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे। टेलीग्राम में आप मुझे ढूंढ सकते हैं कुंवर सर इकोनॉमी ग्रुप से, और वहां आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अब ONDC, Nandan Nilekani ने हाल ही में इंटरव्यू में कहा कि ONDC की एक प्राकृतिक डिमांड है और वो बहुत खुश हैं और बहुत ही अचंभित हैं, सरप्राइज्ड हैं इस डिमांड को देख के। और खास तौर से जो छोटे रिटेलर्स हैं, छोटे खुदरा व्यापारी हैं, वो इससे बहुत ज्यादा खुश हैं और वो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे in this global digital e commerce world, जो एक ओपन सोर्स ओपन नेटवर्क होगा, रिस्ट्रिक्टिव नहीं होगा। और इसकी वजह से क्या होगा, जो हाइपर लोकल कॉमर्स है, जो हमारे किराना शॉप्स वाले हैं, परचून की दुकान वाले हैं, उनको बहुत ज्यादा फायदा इससे मिलेगा। ये कहा उनने एक इंटरव्यू में। इसके अलावा उनने कहा ONDC is an idea whose time has come, ये एक आइडिया है जिसका टाइम आ चुका है। और सरकार ने हाल ही में ONDC का एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया है भारत के 5 शहरों में, ठीक है। और it is been touted as the next UPI, ये नेक्स्ट यूपीआई की तरह है। क्यों? क्योंकि इसके जरिए भारत सरकार क्या चाहती है कि ई कॉमर्स स्टेट को भी हम डेमोक्रेटाइज करें, ताकि जो छोटे बेचने वाले लोग हैं, सेलर हैं, उनको डिजिटल टेक्नोलॉजी का एक्सेस मिले और जो आज के समय एकाधिकार है अमेजन और Flipkart का वो खत्म हो सके, ताकि सबको फायदा हो। अब सवाल उठता है कि भाई ये ONDC क्या है, व्हाट इज ONDC? तो ONDC भारत सरकार की एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है, जैसे एनपीसीआई है जिसने यूपीआई डेवलप किया है, वैसे ONDC है। ये एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है और ये एक नेटवर्क है, ओपन सोर्स नेटवर्क है, जिसमें सेलर्स वॉलंटरीली, अगर मैं कुछ बेचना चाहता हूं तो मैं अपनी मर्जी से अपने सामान को इस ओपन सोर्स नेटवर्क पे डाल सकता हूं बेचने के लिए, चाहे मेरा सामान हो, उत्पाद हो, चाहे सेवा हो। और Voluntary display the products and services across all participating apps and platform. देखिए आज के समय अगर हम आगे बढ़ें, आज के समय प्लेटफॉर्म सेंट्रिक मॉडल है। प्लेटफॉर्म सेंट्रिक मॉडल क्या है? आप अमेजन का आप ऐप डाउनलोड करिए, उस पे आप रजिस्टर करिए as a buyer as a seller, तो आप उसी प्लेटफॉर्म पे जाकर अपना सामान बेच सकते हैं या खरीद सकते हैं। आप अमेजन पे लिस्टेड प्रोडक्ट Flipkart से तो खरीद नहीं सकते और Flipkart पे लिस्टेड प्रोडक्ट अमेजन से नहीं खरीद सकते। तो वो प्लेटफॉर्म सेंट्रिक अप्रोच है कि नहीं है? एक प्लेटफॉर्म पे जाइए, वहीं आप जाकर सामान खरीद सकते हैं, चाहे वो जोमैटो हो, चाहे वो स्विगी हो, चाहे वो कुछ भी हो। तो आप प्लेटफॉर्म ड्रिवन अप्रोच है। लेकिन ओपन नेटवर्क अप्रोच क्या होगा? ओपन नेटवर्क अप्रोच में क्या होगा? यहां बहुत सारे ग्राहक हैं, यहां बहुत सारे सर्विस और गुड्स प्रोवाइडर हैं, वो इस ओपन नेटवर्क का इस्तेमाल करेंगे। आप इस ओपन नेटवर्क में अपने सामान को लिस्ट करेंगे और जो बायर है वो भी इस ओपन नेटवर्क को एक्सेस करेगा, अपना डालेगा, मुझे मोबाइल खरीदना, मैं मोबाइल सर्च करूंगा ओपन नेटवर्क पे, मुझे मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएंगे, मेरा जहां से मन करेगा मैं खरीद लूंगा। मेरे को रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि जाकर मैं अमेजन में रजिस्टर करूं फिर वहीं से खरीदूं, ऐसा मेरे पास कुछ नहीं होगा। यूपीआई में क्या होता है? यूपीआई एक ओपन सोर्स डिजिटल पेमेंट का मेथड है। उसमें क्या है? उसमें मेरी मर्जी है, मैं पेटीएम का यूपीआई इस्तेमाल करूं, गूगल पे इस्तेमाल करूं, फोन पे इस्तेमाल करूं, एक्सिस बैंक का यूपीआई इस्तेमाल करूं, एचडीएफसी बैंक का इस्तेमाल करूं, मेरे पास ऑप्शन है। जरूरी नहीं है कि मैं एक प्लेटफॉर्म पे जाकर करूं, और मैं अपने पेटीएम यूपीआई से फोन पे यूपीआई पे भी ट्रांसफर पैसा कर सकता हूं। तो इसी तरह ये इंटरऑपरेटिबिलिटी ओपन नेटवर्क अलाउ करेगा ई कॉमर्स के सेक्टर में भी। तो आपको कोई जरूरी नहीं है कि आप अमेजन पे ही जाकर बेचो या Flipkart पे ही जाकर बेचो, आपका मन है आप जहां जाकर बेचना चाहते हो बेच सकते हो, और जो बायर है जिसको खरीदना है वो भी कहीं से भी आकर आपका खरीद सकता है, जैसे यूपीआई में होता है। अगर हम पीछे जाएं तो ONDC एक नॉन प्रॉफिट कंपनी है। Since the network uses open specification and protocol, it isn't tied to down to any one platform. जो बताया आपको, कोई प्लेटफॉर्म पे टाइड नहीं है, ओपन सोर्स है, आप एक्सेस कर सकते हो। It does not require buyers and sellers to use the same platform. आप ओपन सोर्स के जरिए अमेजन का प्रोडक्ट देख रहे हो, ठीक है, आपने देखा, आप बेच रहे हो, आपने अमेजन का प्रोडक्ट था, आपने ओपन सोर्स पे डाला, अब वो इंसान किसी और ऐप के थ्रू आपका प्रोडक्ट देख रहा है और खरीद सकता है। तो जरूरी नहीं है सेम प्लेटफॉर्म पे बायर सेलर होने चाहिए, डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे हो सकते हैं, इंटरऑपरेटिबिलिटी अलाउड है।
So long as the platform is connected to open network. जो आपका प्लेटफॉर्म है जिस पे आप बेच रहे हो या खरीद रहे हो, वो अगर ONDC से कनेक्टेड है तो आप अपने प्रोडक्ट को बेच और खरीद सकते हो, irrespective of the application used. In April this year, Department of Industry and Internal Trade launched the test pilot project. कहां कहां लॉन्च किया गया? पांच शहरों में लॉन्च किया गया है, दिल्ली एनसीआर, बेंगलुरु, कोयम्बटूर, भोपाल और शिलोंग में यहां इसको लॉन्च किया गया है और यहां के रिटेलर्स को ऑनबोर्ड कराया जा रहा है ताकि ONDC को पायलट प्रोजेक्ट के बाद एक हम राष्ट्र स्तर पे लागू कर सकें। Nandan Nilekani ने यह भी कहा है कि ONDC की जो डिमांड है, ONDC as a platform popular अगले पांच साल में बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी पाएगा। जैसे यूपीआई को भी पॉपुलर होने में कुछ समय लगा था, वैसे ONDC को भी पॉपुलर होने में कुछ समय लगेगा। आगे, due to high investment required to build end-to-end e-commerce solution, small retailers and MSME have little choice but to sell through established platform. Trust built on these platform in the form of rating is also not transferable, which keeps them bound. मतलब क्या है इसका कि जो छोटा खुदरा व्यापारी है या एमएसएमई जो अपना सामान बेचना चाहते हैं, उनके पास तो इतना पैसा है नहीं कि वो अपना प्लेटफॉर्म डेवलप कर लें और उस पर सामान बेच दें, तो उनकी मजबूरी बन जाती है कि जो एस्टैब्लिश्ड प्लेटफॉर्म है, amazon, Flipkart, स्नैपडील, ये जितने हैं, या जो खाना बेचते हैं स्विगी, जोमैटो, इस एक मजबूरी है कि वो इस पे जाते हैं और बेचते हैं। और इसमें क्या है कि अमेजन पे अगर आपकी पांच स्टार रेटिंग है तो वो प्रोडक्ट आप Flipkart पे अगर बेच रहे हो तो आपकी रेटिंग वहां ट्रांसफर नहीं हो जाएगी। अगर Flipkart पे किसी ने आपका सामान खरीदा है और उसने आपको रेट किया तभी आपकी रेटिंग वहां दिखाएगा। लेकिन ओपन सोर्स जो प्लेटफॉर्म है वो इंटरऑपरेटेबिलिटी ऑफ आपकी जो ट्रस्ट आपने बिल्ड किया है स्टार रेटिंग से, वो भी ट्रांसफरेबल हो जाएगा। तो ये डेमोक्रेटाइज कर रहा है, मोनोपोलीज को खत्म कर रहा है। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले सबसे पहली बात समझ लीजिए कि 22 अगस्त से हमारा foundation Batch 4 स्टार्ट होने वाला है, तो देरी मत करिए। अगर आप यूपीएससी के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो foundation Batch 4 में Enrol कर सकते हैं। 22 अगस्त से इसकी क्लासेस स्टार्ट होंगी, सुबह 8 बजे इसकी क्लासेस होंगी। सबसे पहले पॉलिटी से इसकी शुरुआत की जा रही है और ये कोर्स इस समय 20,499 का है। अगर आपको इसमें डिस्काउंट चाहिए तो आप यूज कर सकते हैं कोड KP लाइव, ये कोड का इस्तेमाल कर कर आपको ये कोर्स 18,500 का मिल जाएगा। इसमें आपको क्या-क्या मिल रहा है? इसमें आपको 900 प्लस आवर की Live Classes मिलेगी। जैसे लाइव सेशंस होते हैं, हम बात करते हैं, आप डाउट पूछते हैं, वैसे ही लाइव क्लास होगी, एक चीज वो। दूसरी, आपको डेली आंसर राइटिंग कराई जाएगी मेंस पर्सपेक्टिव से, वीकली रिवीजन क्विज होंगे, फिर आपको ज्ञानवाणी सेशन होगा। उसके अलावा आपको एक मेंटर दिया जाएगा जो आपकी सारी ज़रूरत, जो स्टडीज़ के दौरान, पढ़ाई के दौरान आपको कोई भी डाउट है क्लास के बाद, कोई पर्सनल इशू भी है, डीमोटिवेटेड फील कर रहे हो, तो मेंटर आपको दिया जाएगा। उसके बाद एमसीक्यू बेस्ड लर्निंग, ताकि Prelims में आपका फायदा हो, और आपको डेली Current Affairs भी कराया जाएगा उसमें as a part of the course, as well as एक आपको क्रैश कोर्स दिया जाएगा Prelims में, ताकि आप Prelims में अपना स्कोर बूस्ट कर पाए। ये सारी चीजें इस कोर्स का पार्ट हैं। तो अगर आपको ये कोर्स 18,500 में लेना है तो आप यूज कर सकते हैं कोड KP LIVE। अब वापस आ जाते हैं अपने टॉपिक ONDC पे, ठीक है। ये बता चुका था मैं आपको, अभी प्लेटफॉर्म सेंट्रिक है, ओपन नेटवर्क सेंट्रिक हो जाएगा। आगे जब हम बढ़ते हैं तो देखिए ये ONDC है, ओपन सोर्स है। अब इस पे क्या होगा, एक तरफ तो कंज्यूमर्स यानी बायर्स होंगे, एक तरफ सेलर्स होंगे। डिफरेंट, जैसे यूपीआई के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स होते हैं, वैसे ONDC के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स होंगे, जहां सेलर्स अपने प्रोडक्ट्स को ला सकते हैं ONDC प्लेटफॉर्म पे, और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के से बायर्स आएंगे, वो भी ओपन सोर्स पे आएंगे, वो एक्सेस करेंगे आपका प्रोडक्ट और बाय कर लेंगे। उनको चॉइस दी जाएगी बायर्स और सेलर्स को कि आपको कौन सा प्लेटफॉर्म चुनना है, आप चुनिए, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हाउ डज इट वर्क, ये काम कैसे करता है। सबसे पहले चीज ये करता है connecting buyer to the network. जो, जो आदमी खरीदना चाहता है उसको जो ओपन नेटवर्क है उससे कनेक्ट करता है। अब बायर की तरह मैं कोई भी ऐप चुन लूं, जैसे यूपीआई में पे, पेटीएम है, फोन पे है, एक्सिस बैंक का है, कई तरीके के हैं। फिर connecting seller to the network, जो बेचना चाहता है अपना सामान उसको भी कनेक्ट करता है ओपन नेटवर्क से। उसके अलावा ये गेटवे प्रोवाइड करता है। क्या है ये? Application that will broadcast search request received from buyer side app to seller side apps listed on ONDC registry based on search criteria. मैंने एज अ बायर डाला मोबाइल फोन, मान लो मैंने डाला वन प्लस मोबाइल फोन या आईफोन डाला या सैमसंग डाला, कुछ भी डाला, तो मेरी सर्च सारे जो बायर्स हैं डिफरेंट ऐप्स पे उनके पास रिक्वेस्ट जाएगी और वो मुझे बताएंगे कि वो कितने का बेच रहे हैं।
तो सारे, अभी क्या है, मैं अमेजन पे डालता हूं तो सिर्फ अमेजन पे जो लिस्टेड सेलर्स हैं उन्हीं का आता है ना, Flipkart का तो नहीं आ जाएगा। मे बी Flipkart पे सस्ता हो, मुझे पता नहीं क्योंकि मैं रजिस्टर्ड नहीं Flipkart पे। तो ये वो चीज हटाता है, ये गेटवे बना रहा है। उसके अलावा टेक्नोलॉजिकल सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, ये एक सॉफ्टवेयर टेक्निकल एड ऑन दे रहा है जो एमएसएमई छोटे रिटेलर्स के पास अवेलेबल नहीं है, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है वो डेवलप करने का, तो ये ओपन से सरकार दे रही है। तो ONDC क्या करता है, बायर्स और सेलर्स को, डिफरेंट बायर्स और सेलर्स को कनेक्ट कर रहा है। अब ये in practice you will be able to download ONDC app for your choice, जैसे यूपीआई में आप करते हैं, बार बार बता रहा हूं मैं आपको। Use it to buy certain products and services from the sellers that offer them. Deliveries will be handled by logistic partner. जो भी उस ONDC app के लॉजिस्टिक पार्टनर होंगे वो आपकी डिलीवरी कर देंगे। जैसे यूपीआई है वैसे वहां भी। आगे बढ़ते हैं, ONDC is in just retail sector. पहली बात समझिए, सिर्फ ये खुदरा व्यापार के लिए नहीं है, इसको हम होलसेल व्यापार के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हम मोबिलिटी यानी जैसे अभी ऊबर होता है, रैपिडो बाइक होता है, अभी वो भी प्लेटफॉर्म ड्रिवन है कि नहीं है, तो हम वहां भी ये लगा सकते हैं। फूड डिलीवरी में भी डाल सकते हैं, जोमैटो स्विगी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लॉजिस्टिक यानी जो कोरियर सर्विस होती है उसके लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। ट्रैवल सर्विसेज के लिए, अर्बन सर्विसेज, सबके लिए ये इस्तेमाल किया जा सकता है। So it is going to revolutionise, democratise e commerce. अब जो पहला फेज होगा उसमें सिर्फ तीन डोमेन पे काम किया जाएगा। रिटेल डोमेन खुदरा व्यापार, होलसेल डोमेन यानी थोक का व्यापार, और लॉजिस्टिक डोमेन जो सामान देते हैं आपके घर पे आकर जो डिलीवरी करता है वो लॉजिस्टिक्स का बंदा होता है। तो इन तीनों क्षेत्र में ONDC पहले काम करेगा। अब इसके फाउंडेशन पिलर क्या है, मैंने आपको बताया। एक तो ये ओपन नेटवर्क दे रहा है, रेस्ट्रिक्टिव नहीं है, कोई भी कहीं भी एक्सेस कर सकता है। डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रहा है, पब्लिक गुड है, सबको ही एक्सेस होगा, रिस्ट्रिक्टिव नहीं है। उसके अलावा ओपन इकोसिस्टम है, जो नॉलेज है, इनोवेशन है, वो सारी चीजें ये ओपन इकोसिस्टम प्रोवाइड कर रहा है जहां बायर सेलर एक दूसरे से इंटरैक्ट कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आगे हु कैन पार्टिसिपेट, इसमें कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकता है? जितनी डिजिटल मार्केट प्लेस है, amazon, Flipkart, वो आ सकती हैं। मार्केट प्लेस स्टार्टअप्स जैसे कि स्विगी आ सकता है, जोमैटो आ सकता है। लार्ज एंड स्मॉल मर्चेंट, जो आपका परचून की दुकान वाला है, जो आपका बिग बाजार वाला है, वो भी यहां आकर रजिस्टर कर सकता है, अपने प्रोडक्ट्स बेच सकता है। पेमेंट पार्टनर, भाई वहां पैसा भी तो आप दोगे, तो यहां डिजिटल पेमेंट पार्टनर्स भी आ सकते हैं जो आपके पेमेंट्स में हेल्प करें। लॉजिस्टिक पार्टनर्स, जैसे अभी आता है ना डिलीवरी में आता है डिलीवरी, जितने लॉजिस्टिक वाले हैं, इंडिया पोस्ट, वो सब भी इसका एक्सेस कर सकते हैं और टेक्नोलॉजी सर्विस प्रोवाइडर्स को भी एक्सेस देगा। भाई डिफरेंट जैसे यूपीआई प्लेटफॉर्म्स बने हैं, डिफरेंट ऐप्स बने हैं, वैसे ONDC डिफरेंट कंपनीज के ऐप्स बनाएंगे कि नहीं बनाएंगे, तो डिजिटल सर्विस प्रोवाइडर्स भी इसका एक्सेस पा सकते हैं। सो डिफरेंट प्लेयर्स को इसके फायदे होने वाले हैं। अब what makes ONDC different from other platform? ONDC का अंतर क्या है? पहली चीज क्या है, बायर और seller can transact through whichever platform application they use. जो मेरा मन कर रहा है, जैसे यूपीआई में जो मेरा मन करता है मैं उस ऐप को चूज करता हूं। कोई फोन पे यूज कर रहा है, कोई पेटीएम यूपीआई यूज कर रहा है, तो यहां भी ऐसा ही होगा। ये ओपन सोर्स है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई क्वालिफिकेशन नहीं है कि आपको इधर रजिस्टर करना है या उधर। ओपन है, ओपन है तो यहां ट्रांसपेरेंसी होगी, बेटर रेगुलेशन होगा ताकि जो सेलर्स है उसका मिनिमम एक्सप्लॉयटेशन हो। भाई डीप डिस्काउंटिंग से जो बेच रहा है उसका बेचारे का नुकसान करती है अमेजन और Flipkart. फेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस होंगे, किसी का नुकसान नहीं होगा और ये बूस्ट करेगा लोकल इकोनॉमी। क्यों? क्योंकि हमारे देश के जो लोकल खुदरा व्यापारी हैं, जिनके पास पैसे की कमी है, वो इस ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके अपना सामान बायर्स तक पहुंचा पाएंगे। नेक्स्ट, एम क्या है भाई? एम क्या है? पहली चीज क्या है? अराउंड 1.2 करोड़ हाइपर लोकल किराना स्टोर, जो हमारे परचून की दुकानें हैं, किराना स्टोर हैं, वो 80% खुदरा व्यापार का क्षेत्र उनके हाथ में है भारत में, और ये सबकी सब डिजिटली कनेक्टेड नहीं है। तो ONDC स्ट्रैटेजी पेपर में बताया गया है कि ये जो 80% जिनके पास मार्केट शेयर है, 1 करोड़ 20 लाख परचून की दुकानें, किराना स्टोर, इनको डिजिटली हम कनेक्ट कर पाएंगे ताकि वो ई कॉमर्स का इस्तेमाल कर कर फायदा उठा सकें। फिर even though COVID nineteen pandemic has given massive boost to e commerce, जब पेंडेमिक आया तो सब ऑनलाइन सामान खरीदने लगे, लेकिन इन ऑनलाइन सामान खरीदने का क्या हमारे जो लोकल किराना स्टोर वाला था उसको फायदा हुआ? नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वो इन पे रजिस्टर्ड था ही नहीं, क्योंकि ये रिस्ट्रिक्टिव प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म ड्रिवन प्लेटफॉर्म है। तो इनका फायदा किसको हुआ? अमेजन को हुआ, वॉलमार्ट को हुआ, Flipkart को हुआ, और ये 60% मार्केट प्लेस डोमिनेट करते हैं। तो ये मोनोपोली ब्रेक करनी है, इसीलिए ONDC आ रहा है। आगे, to allow small seller be free of such shackles, जो ये प्लेटफॉर्म ड्रिवन अप्रोच है जिनकी वजह से वो जकड़े हुए हैं, वो फालतू में उनका नुकसान हो रहा है, उनसे फ्री करेगा ONDC।
तो ये ऑपरेटर ड्रिवन मोनोलिथ प्लेटफॉर्म से आपको फ्री करके, प्लेटफॉर्म सेंट्रिक मॉडल से बायर सेलर को फ्री करके एक facilitator driven interoperable decentralised network बनाना चाहता है, जहां जिसका मन जो चाहे, जहां बेचना चाहे वहां बेचे, जो जहां खरीदना चाहे वहां खरीदे। और इंटरऑपरेटेबिलिटी जैसे यूपीआई में है वैसे यहां भी है। आगे बढ़ते हैं। ONDC aims to raise e-commerce penetration from nearly 8% to 25% in next 2 years. आज के समय ई कॉमर्स का जो पेनिट्रेशन है इंडिया में वो सिर्फ 8% है। इस 8% को 25% अगले 2 साल में करने का टारगेट है ONDC के माध्यम से। और इसमें क्या है, इसका एम है कि 90 करोड़ बायर्स को और 12 लाख सेलर्स को अगले 5 साल में ONDC के माध्यम से एक दूसरे से मिलाना, जिसकी वजह से जो 48 बिलियन डॉलर का सेल वैल्यू भारत को बनेगा, ये मार्केट बनेगा 48 बिलियन डॉलर्स का। आगे अगर हम बढ़ें, अब कौन-कौन इस ONDC में साथ दे रहा है, ऑनबोर्ड आ चुका है, तो अभी इस समय बहुत ही कम लोग आए हैं। ओनली हैंडफुल और buyer side and seller side participant are live on ONDC, क्योंकि अभी पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है। पेटीएम सिर्फ बायर साइड की इंटरफेस को भी लाइव करा है, सेलर साइड को नहीं करा है। डिजिट, ई समुदाय, GoFrugal Technologies, Growth Falcon and seller app offer seller side interface, तो ये सेलर साइड की तरफ से आ रहे हैं। डुंजो और लोड शेयर लॉजिस्टिक साइड से आ रहे हैं। तो अभी बहुत कम लोग इसमें आए हैं, लेकिन अभी धीरे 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 इसमें काफी लोग जुड़ते जाएंगे। जैसे यूपीआई में इनिशियली सिर्फ फोन पे था, फिर पेटीएम भी आया, फिर एचडीएफसी भी आया, फिर एक्सिस भी आया, सब लोग आए। ऐसे ही इसमें भी अभी सब लोग आएंगे। अभी कम लोग हैं क्योंकि पायलट प्रोजेक्ट है, सिर्फ 5 शहरों में अभी इसको लागू किया गया है। Next, Microsoft, Kotak, PhonePe, Snapdeal are among the companies in advance stages of development. जो ONDC apps अपने खुद के बना रही हैं, जिसका इस्तेमाल बायर और सेलर कर सकते हैं, वो ये कंपनियां हैं। एयरटेल हो गई, एक्सिस बैंक हो गया, HDFC, Indian Post and hundreds of other businesses have initiated integration with network according to ONDC website. ये सारे लोगों ने अपना इंटीग्रेशन ONDC से, जुड़ाव ONDC से चालू कर दिया, क्योंकि अगले 5 साल में ONDC will dominate the e-commerce space, democratize the e-commerce space in India.
सो, जो टेक मेजर्स हैं गूगल और ई कॉमर्स जायंट्स जो हैं Flipkart, अमेजन भी कंसिडर कर रहे हैं। अब जान रहे हैं क्योंकि मोनोपोली जाने वाली है तो इससे अच्छा है कि जो अभी है उसमें जुड़ जाओ, नहीं तो जो बिजनेस है वो भी खराब हो जाएगा। तो वो भी जुड़ने का सोच रहे हैं, उन्हें मीडिया पर्सन को बोला देर कंसिडरिंग। तो ये सारी चीजें हैं और इसके माध्यम से सिंपल सी बात जो भारत सरकार करना चाह रही है वो ये है कि जो मोनोपोली क्रिएटेड है, जो Flipkart अमेजन का 60% मार्केट शेयर है, जिसका नुकसान हमारे बायर सेलर दोनों को हो रहा है, इसको रोकना है ताकि जो ई कॉमर्स क्षेत्र है वो असलियत में सबके लिए हो, रिस्ट्रिक्टिव ना हो, प्लेटफॉर्म सेंट्रिक ना हो, ओपन हो, जिसमें हर इंसान, छोटा बड़ा, बायर सेलर सब जाकर अपना सामान बेच सके और खरीद सके। ये, ये चीज है ONDC की। ये ONDC के बारे में आज हमें बात करनी थी। मेरी आशा है आपको समझ में आया होगा। आखिरी में जाने से पहले एक बार फिर आपको बता दूं, फाउंडेशन बैच 4 है। फाउंडेशन बैच 4 की कॉस्ट इस समय बीस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए है। इसको आप 18,500 रुपीस में एनरोल कर सकते हैं अगर आप यूज करेंगे कोड KP LIVE। सो इस कोड का इस्तेमाल करिए 18,500 में। फाउंडेशन बैच 4 के क्या फ़ायदे हैं वो आपको मैं पहले ही बता चुका हूं। ONDC आखिरी में बता दूं, एक बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो सरकार ने लिया है to democratize, to increase accessibility, to increase transparency in e-commerce market space where each and every buyer and seller gets benefited. जैसे यूपीआई ने डिजिटल पेमेंट्स को डेमोक्रेटाइज किया है, एक्सेसिबल बनाया है, आसान बनाया है, उसी तरह ई कॉमर्स स्पेस के लिए ONDC ये काम करेगा। इसी के साथ आप सभी का धन्यवाद। आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पे। कुंवर सर इकोनॉमी ग्रुप को टेलीग्राम पे सर्च कर लीजिए, ज्वाइन कर लिए। आपके जो भी सवाल है आप मुझे भेज सकते हैं और उन सवालों के जवाब मैं आपको दूंगा तुरंत। So thank you very much. इस तरीके से ONDC, Amazon और Flipkart की जो मोनोपोली है उसको खत्म करने वाला है। Thank you very much guys, take care, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।